हेलो फ्रेंट्स, इंकम टेक्स के केसिस की सीरीज में, आज जो केस हम लोग डिसकस करेंगे, उस केस का नाम है महालसा एक्सपोर्ट्स वर्सिस इंकम टेक्स ओफिसर, ये केस 105 ITR ट्रिब्यूनल शॉर्ट नौट 69 पर रिपोर्ट हुआ मैटर, बेंगलॉर IT80 की A बेंच ने ड सेवनटीन जुलाई 2023 को आया, इस केस के अंदर IT80 के सामने दो बहुत इंपोर्टेंट इशू सामने थे, जैसा कि हम जानते हैं कि असेसी को कस्टम डिपार्टमेंट से ड्यूटी ड्रॉबैक मिलता है, असेसी सबसे पहले उसका क्लेम फाइल करता है, क्लेम फाइल करने के बार डिपार्टमेंट उस क्लेम को एप्रूव करता है, सेंक्शन करता है, और फिर उसके बाद असेसी को मिलता है, इस बात में कोई दोराय नहीं था कि प्रेजन केस में असेसी जो है, वो अपना मरकंटाइल सिस्टम आफ एकाउंटिंग फॉलो कर रहा था, असेसी ने जो वो क्लेम एप्रूव हुआ और रिसी हुआ वो 2019 में हुआ, असेसिंग आफिसर का ये कहना था कि क्योंकि असेसी ने ये क्लेम 2018 के अंदर फाइल कर दिया है, तो 2018 के अंदर वो ड्यूटि ड्रॉबेक का क्लेम टक्सेबल होना चाहिए, जबकि असेसी का ये कहना था कि मेरा ये क्लेम, एक्रूट तब होगा जब ये डिपार्ट्मेंट इसको अप्रूव कर देगा, उस साल के अंदर ये टक्सेबल होगा, CIT अपील ने भी असेसी को रिलीफ नहीं दिया था, इसलिए मैटर आइटी-एटी के सामने था, आइटी-एटी ने ये कहा कि प्रेजेंट केस के अंदर इसमें कोई शंका नहीं है, जो ड्यूटि ड्रॉब है कि वो टक्सेबल है, असेसी ने 2018 में क्लेम फाइल किया है, अस जिस साल के अंदर असेसी का वो क्लेम अप्रॉब होगा कस्टम डिपार्टमन के दौरा, उस साल वो टक्सेबल होगा, तो प्रेजेंट केस के अंदर आइटी-एटी ने ये कहा कि जो ड्यूटि ड्रॉबेक का क्लेम है, वो प्रेजेंट केस में 2018 में टक्सेबल नहीं होगा जिस साल में SSC ने वो क्लेम फाइल किया 2019 में टक्सेबल होगा जब SSC का वो क्लेम एप्रूव हुआ सेकिंड इशू इस केस में ये था कि कई बार ऐसा देखा जाता है कि जब SSC ड्यूटी ड्रॉबेक का क्लेम लेता है तो SSC को उस refund पर उस जो access amount department को वापसी करना होता है उस पे interest भी पे करना होता है तो present case के अंदर भी SSC ने कुछ access refund जो SSC के पास आ गया था उसको जब refund किया दुबारे department को तो उस पे interest पे किया learned assessing officer का ये कहना था कि जो ये interest पे किया गया है ये fine के nature में है ये penalty के nature में है इसलिए इसको allow नहीं किया जाना चाहिए लेकिन इस मुद्दे पर SSC का ये कहना था कि जो custom rules है उसके rule 17 जो है वो इस चीज़ का प्रावधान देता है कि यदि कोई access amount SSC के पास आ गया है तो SSC उसको वापसी कर सकता है और उसको interest पे करना है तो ये इस बात को दर्शाता है कि खुद law के अंदर ऐसा प्रावधान है कि SSC ये interest पे करेगा तो ऐसी परिस्तिती के अंदर ये नहीं कहा जा सकता कि ये जो interest दिया गया है ये penal in nature है और इस पर section 37 subsection 1 attract नहीं होता और अससी को वो interest जो है वो as a deduction अससी को मिलेगा present case के अंदर जो अससी को जो refund मिलना था कुछ और refund मिलना था उसमें से ये interest less हो गया था तो वैसे भी court का ये कहना था ITAT का ये कहना था कि अससी को refund जो refund मिला है वो भी taxable है और उस refund में से ये जो interest minus हो गया है वो cut के उसको मिला है तो ऐसे cases में ये revenue neutral हो जाता है और अससी को जो interest pay किया है अससी ने access refund पर वो taxable नहीं होगा और section 37 subsection 1 के अंदर वो interest allow होगा friends दोनों ही case बहुत important है बिलकुल clarity के साथ ITAT ने decide किया बहुत ही welcoming judgment है वीडियो के अंत में एक बार फिर मैं case का नाम repeat कर रहा हूँ case का नाम है महालसा exports versus income tax officer और ये case 105 ITR tribunal short note 69 पर report हुआ matter Bangalore ITAT की A bench ने decide किया और इस case का judgment 17th July 2023 पो आया Thank you friends